Brought you by Independence. कण कण में स्वाद, कण कण में भारत।
हलोपा को तो अपनी सीट भी मैं समझता हूँ सिरसा निकालने भी मुश्किल है ना। अपना एमएलए बन जाओ और सीएलयू पास करो, ना विधानसभा में रोल है ना हलके में रोल है। ऊपर प्रदेश के लोगों से बात हुई थी, उन्होंने कहा था हमने उसे एक सीट ऑफर करी है, वो भी खाली BJP ज्वाइन करेगा। तो
मीटिंग रखी गई है, इसके क्या मायने निकाले जाए, क्योंकि हलोपा ने भी अपना उम्मीदवार घोषित कर दिया है, तो कहीं
देखिए ऐसा है, अकाली दल बहुत बड़ी पार्टी थी, 25 साल बादल साहब मुख्यमंत्री रहे और उसके बाद आज अकाली दल की 2 विधानसभा सीटें चली गई। उत्तर प्रदेश देश का सबसे बड़ा प्रदेश है, मायावती अकेली ने सिंगल पार्टी की सरकार बनाई थी, रीजनल पार्टी थी, खत्म हो गई। और ऐसे ही और स्टेटों में जो प्रदेश की पार्टियां थी, लालू जी का बेटा भी 4 लोकसभा पे आ गया 50 में से, मतलब ख़त्म होती जा रही है। मैं नहीं मानता हलोपा को तो अपनी सीट भी मैं समझता हूँ सिरसा निकालने भी मुश्किल है। आज के दिन कहीं वो फाइट में नहीं है। रीजनल पार्टियों के दो नहीं, उनका काम तो केवल एक है कि अपना लाइसेंस ले लो ना, अपना एमएलए बन जाओ और सीएलयू पास करो, ना विधानसभा में रोल है ना हलके में रोल है। उनका अपना सरसा में भी हालात ख़राब है। मेरी ऊपर प्रदेश के लोगों से बात हुई थी, उन्होंने कहा था हमने उसे एक सीट ऑफर करी है, वो भी खाली BJP ज्वाइन करेगा, तो वो भी gopal kanda को नहीं देंगे, दूसरा कोई फैमिली मेम्बर लेगा तो सरसा की एक सीट देती है, लड़ना है तो BJP ज्वाइन कर।
सर, आप BJP सरकार में मंत्री हैं, BJP की टिकट पर कितना आश्वस्त है आप?
मैं 100% आश्वस्त हूँ। आप सोचो ना, मैंने कही है ना बात सबके सामने।
तो सब आज की मीटिंग रखने का उद्देश्य क्या है मुख्यतः?
देखिए, मैं सारे लोगों में जाऊँ, फिरूँ, घूमूँ, करूँ, इतना एक टाइम में मेरा तय हो गया ना, सब में हो गया। अब मैं गाँव के प्रोग्राम बनाऊँगा, जाता रहूँगा, करेंगे।
तो आज BJP के कोई झंडे नहीं है, कोई उनके पदाधिकारी नहीं है, तो ये संकेत क्या माना जाए? आपने कहा कि राज में रखूंगा।
देखिए, मैं आपसे बताया ना, सारी बातें मैं इन्हें कह रहा था, आपसे भी कही, मीडिया कब क्या उसको घुमा दे, क्या कह दे, इस करके हम सब आते। मैंने कह दिया ना, मैं Bharatiya Janata party हूँ, Bharatiya Janata party का सम्मानित मेंबर हूँ और Bharatiya Janata party के साथ हूँ। सारी चीज़ें हाईकमांड तय करता है, मैं वो तय करेंगे, इसका मुझे उनका फैसला, मैं उस पर कहना मेरा कुछ उसका वाजिब नहीं बनता।
सर, 4.75 साल से आप सरकार में हैं, कितना संतुष्ट है आपके 5 साल के कार्यकाल से?
मेरे 5 साल के कार्यकाल से संतुष्ट है, तभी तो मुझे लोकसभा का टिकट दिया। आधा घंटा पहले जो है इनके दिया। मेरा सर्वे में भी सबसे ज़्यादा मजबूत का, आज भी सर्वे में सबसे मजबूत कैंडिडेट मैं हूँ। Bharatiya Janata party ने सरकार बनानी है, एक एक जिताऊ कैंडिडेट चाहिए उन्हें।
तो सब किससे मुकाबला लग रहा है rania सीट पर? आपने भी जिक्र किया कि
कांग्रेस से फाइट करो।
चौटाला।
अब देखो आएंगे तो पार्टी अब उनकी आएंगे। कभी हरियाणा में सरकार भी बनी थी, अब पिछले लोकसभा के चुनाव में आप 20-20 हज़ार वोट तक रह गए थे, मुझे 5,10,000 आए। मैं हमारे बच्चे, मैं इससे ज़्यादा कुछ नहीं कहना चाहूँगा। कोई लड़े तो डेमोक्रेसी, हर एक का अपना अधिकार है।
आप हरियाणा के कद्दावर नेता हैं।
लोग वोट देंगे, किसको कितना देंगे।
सर, आप हरियाणा के कद्दावर नेता हैं, ओवरऑल बात की जाए तो BJP की क्या स्थिति रहने वाली है?
BJP हरियाणा में सरकार बनाएगी, तीसरी बार भी बनेगी। मैंने चंडीगढ़ भी कहा, आज भी कह रहा हूँ, क्योंकि इसमें भी हम 44 विधानसभा में हम जीते हैं, कांग्रेस केवल 42 में जीती है और इसके बाद 2-3 में आम आदमी पार्टी जीती है। सरकार 100% BJP की बनेगी।
तो सब rania उपमंडल नहीं बना, हालांकि कमेटी तो बनाई गई थी, आचार संहिता बीच में लग गई, आपने भी कहा था कि
अब आप बन गया था, मोटा मोटा फैसला था, सब जो डॉक्यूमेंट्स गए थे, जो पैरामीटर्स उसके हैं, वो सब में क्वालिफाई कर रहा था, पर वो अचानक कोड ऑफ कंडक्ट लग गया। अब कैबिनेट मीटिंग में भी फैसला हालांकि तय करी हुई थी, नहीं हो सका।
तो साहब अभी आपने जिक्र किया कि rania में कांग्रेस के पास 15,000 वाला कोई कैंडिडेट नहीं है, तो क्या इनेलो के पास 15,000 से भी नीचे वाला कैंडिडेट है?
मैंने कांग्रेस का जिक्र करा, उसका अंदाजा आप बता दें। वैसे मैं जो पहले कांग्रेस का कहा वो गलत तो नहीं कहा, आप भी जानते हो। मैं आपकी कई बात ही बता रहा हूँ कि है नहीं किसी पे।
ओवरऑल बात की जाए तो हरियाणा में कांग्रेस का क्या वजूद देखते हैं आप? कांग्रेस का क्या वजूद देखते हैं हरियाणा में?
किस चीज़ का?
कांग्रेस का।
कांग्रेस का मैं नहीं मानता। कांग्रेस जहाँ एक बार चली गई दोबारा आई नहीं। मैं आपको बताया ना, वेस्ट बंगाल ले लो आप, उसके बाद 1970 के बाद दोबारा नहीं आई सत्ता में, सरकार प्रदेश में। आप वेस्ट बंगाल ले लें, उत्तर प्रदेश ले लें, बिहार ले लें, आप गुजरात ले लें, उड़ीसा ले लें, तमिलनाडु ले लें, यहाँ 200 से ऊपर सीटें बनती है। 1970 के बाद 47 साल में भी दोबारा कांग्रेस नहीं आई।
तो सब सट्टा बाजार तो 55 से प्लस सीटें दिखा रहा है कांग्रेस की, आप कह रहे हो कांग्रेस का
सट्टा बाजार तो पिछली बार चैनल बहुत अलग भाई, एक की भी ठीक नहीं है। सट्टा बाजार क्या बताता है?
तो आंकड़ा सट्टा बाजार में कोई गलत नहीं होता।
नहीं अकेले देखिए, मैं ये मानता हूँ फाइट्स होंगी, पर ऐसा किसी को वॉक ओवर नहीं है। पर BJP का एज रहेगा, BJP सरकार बनाएगी।